हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो है, जो टॉपिक है, वो उन लोगों से संबंधित है जो लोग ये सोचते हैं कि उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है औरों की अपेक्षा थोड़ा सा कम है और वो चाहते हैं कि उनका भी कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाए। तो कैसे बढ़ेगा, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा और पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। पॉइंट टू पॉइंट बात करने से क्या होता है, हम उन बातों को अच्छी तरीके से समझ पाते हैं और हम आसानी से उनको फॉलो भी कर सकते हैं। तो जो छोटी-छोटी मैंने आपको बातें बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से, जो छोटे-छोटे पॉइंट बताऊंगा, विश्वास कीजिए अगर आप उनको फॉलो करोगे तो आपका आत्मविश्वास भी, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो इतना बढ़ जाएगा औरों की अपेक्षा कि आप खुद को थोड़ा सा गौरवान्वित महसूस करेंगे। आपको लगेगा कि हाँ भाई, मैं भी औरों की अपेक्षा थोड़ा सा अलग कॉन्फिडेंट बंदा हूँ, एक मेरे अंदर अलग कॉन्फिडेंस है। तो कौन-कौन से पॉइंट्स हैं, हम सीधे पॉइंट्स पर आएंगे, इधर उधर की बातें नहीं करेंगे। तो पहला पॉइंट, सबसे पहले आप खुद को फिट रखिए। <clears throat> फिट रखने के लिए आप एक्सरसाइज कीजिए, योगा कीजिए, आपको जो काम करने में अच्छा लगता है वो काम कीजिए। अगर आपको योगा करना पसंद है तो आप योगा कीजिए, आपको एक्सरसाइज करना पसंद है आप एक्सरसाइज कीजिए, लेकिन खुद को फिट रखिए। फिट रखने से क्या होता है, फिट रखने से आप अपने आप को चुस्त दुरुस्त समझोगे, आपको लगेगा कि हाँ मेरे शरीर में थोड़ी ताकत है। आप दूसरों की अपेक्षा थोड़ा सा खुद को ऐसा एनर्जेटिक फील करोगे और फिट रखने से जब आप खुद को एनर्जेटिक फील करोगे तो आपका एक आत्मविश्वास औरों की अपेक्षा बढ़ा हुआ नजर आएगा। दूसरा, आप जब भी कहीं जा रहे हो, किसी मीटिंग में जा रहे हो, सभा में जा रहे हो या आप कहीं भी जा रहे हो, तो आप हमेशा कपड़े फिट वाले पहनिए, फिटिंग वाले जो कपड़े होते हैं। अगर आप फिटिंग वाले कपड़े पहनोगे, ढीले ढाले कपड़े पहनोगे ना, तो आपको भी लगेगा कि यार मैं सबकी अपेक्षा थोड़ा सा वैसा फील हो रहा है मेरे को, या थोड़ा अलग दिखाई दे रहा हूँ, पता नहीं कैसा दिखाई दे रहा हूँ, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो गिर जाएगा। तो फिटिंग वाले कपड़े पहनिए। मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आप हर रोज़ नए कपड़े खरीदिए, जो कपड़े आपको पसंद है आप दो चार जोड़ी कपड़े अपने पास ऐसे रखिए, जैसे आपने पैंट शर्ट पसंद है, जीन्स पसंद है, दो चार जोड़ी कपड़े ऐसे होने चाहिए कि जो आपके ऊपर अच्छे लगने चाहिए। जब आप उन कपड़ों को पहनकर चलोगे तो आपका एक अलग कॉन्फिडेंस होगा, आपको फील होगा कि हाँ भाई मैं अच्छा दिखाई दे रहा हूँ, अब मैं सबसे अलग दिखाई दे रहा हूँ। <clears throat> तो दूसरा पॉइंट हो गया कि आपको कपड़े फिटिंग वाले और अच्छे पहनने चाहिए। तीसरा और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट, आप आज के हिसाब से, जो आज का हमारा जो समय चल रहा है उसके हिसाब से खुद को अपडेट रखना चाहिए। आपको करंट अफेयर्स का ज्ञान होना चाहिए, आपको अपने आसपास की होने वाली घटनाओं का ज्ञान होना चाहिए।
थोड़ी बहुत हर क्षेत्र की नॉलेज होनी चाहिए। कभी कभी क्या होता है कि आप मीटिंग में बैठे हो, दोस्तों के बीच में बैठे हो, परिवार वालों के बीच में बैठे हो, रिश्तेदारों के बीच में बैठे हो, तो वो कोई भी आपसे पूछ लेता है भैया आज यहाँ पे क्या हो गया, इस बारे में आप कुछ बताना चाहोगे। जब आपको उसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज होगी ना, तो आपको लगेगा कि हाँ भाई मैं बता सकता हूँ। आपका कॉन्फिडेंस एक अलग लेवल का होगा। जब आपको पता ही नहीं होगा तो आप खुद को थोड़ा सा भिचा भिचा सा फील करेंगे, आप सोचेंगे यार कोई मेरे से कुछ पूछ ना ले। तो आपको उस क्षेत्र का थोड़ा बहुत ज्ञान भी होना चाहिए। जिस क्षेत्र में आप काम कर रहे हो उसका तो पूरा ज्ञान होना ही चाहिए। इसके अलावा जो हमारे रोज़मर्रा वाले जो डेली के करंट अफेयर्स हैं हमारे, उसकी भी आपको जानकारी होनी चाहिए कि आसपास हमारे क्या चल रहा है। बहुत सारी सभाओं में पूछ लिया जाता है, बच्चे भी पूछ लेते हैं तो भैया ये वाली बात बताओ, यहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे क्या हो रहा है। तो जब आपको पता होगा तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल एक हाई लेवल का होगा। चौथा और मोस्ट इम्पोर्टेंट, आप जब भी किसी से बातें करो धीरे बोलो और स्पष्ट बोलो। धीरे बोलने का मतलब ये नहीं है कि आपकी आवाज़ स्लो होगी, आवाज़ स्लो नहीं करनी है, <clears throat> एक एक शब्द स्पष्ट होना चाहिए आपका। आप जो बोल रहे हो वो सामने वाले के समझ में आना चाहिए। कभी कभी हो जाता है कि हम कोई शब्द इधर उधर खा जाते हैं, उससे कोई ज़्यादा खास फ़र्क नहीं पड़ता है, बस आप जो भी बातें कर रहे हो वो सामने वाले को समझ में आनी चाहिए। ये होता है स्पष्ट। पांचवा पॉइंट, पांचवा पॉइंट है कि जब भी आप कभी किसी मीटिंग में बैठे हो, आप स्टूडेंट हो, आप क्लास में बैठे हो, तो सबसे आगे चलकर बैठिए। जब आप सबसे आगे चलकर बैठोगे तो वो आपके कॉन्फिडेंस को एक आगे सबके सामने लेकर आएगा। सबको लगेगा कि हाँ भाई ये जो सामने वाला बंदा है ये अपने अपने कॉन्फिडेंट बंदा है, इसका कॉन्फिडेंस हाई है, सबसे आगे चलकर बैठता है। ये हो गया पांचवा पॉइंट। छठे पॉइंट पर आते हैं। छठा पॉइंट है कि जब भी आप किसी से बातें करो उसकी आंखों में आंखें डालकर बातें करो। आंखों में आंखें डालकर बात करने का मतलब उसे डरा मत देना, ठीक है ना, उसको डराना नहीं है, उसकी आंखों में आंखें डालकर बात करनी है। उसको लगना चाहिए कि हाँ भाई सामने वाला बंदा है, मेरी आंखों से आंखें मिलाकर बातें कर रहा है, तो इसका मतलब ठीक है। आंखों में आंखें डालने से बात करने से एक अलग ही लेवल का एटीट्यूड आता है आपके अंदर, एक कॉन्फिडेंस जो है वो आपका बढ़ जाता है। तो ये हो गया आपका छठा पॉइंट। और जो सातवां पॉइंट है वो है कि आप जब भी कभी किसी मीटिंग में बैठे हो, आप सबके साथ बैठे हुए हो और वहाँ अगर आपको बोलने का मौका मिलता है तो आप वहाँ बोलने से हिचकिचाइए मत। आप पूरी कोशिश कीजिए कि आप उन लोगों के बीच में जाकर बोलिए, आप अपनी बातों को उनके सामने रखिए। जब आप कभी थोड़ा सा बोलना स्टार्ट करोगे तो आपके अंदर थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि आज मैं चार लोगों के सामने बोल रहा हूँ, आज मैं दस लोगों के सामने बोल रहा हूँ, तो आपको लगेगा कि अब मैं पब्लिक के बीच में बोल सकता हूँ। तो ये हो गया आपका सातवां पॉइंट कि आपको पब्लिक के बीच में बोलना भी सीखना पड़ेगा। तो कौन कौन से आपके सात पॉइंट हो गए? पहला, फिट रखिए अपने आप को। दूसरा, कपड़े जो है आपके फिटिंग होने वाले, फिटिंग मतलब होने चाहिए आपके, अच्छे लग, लगने चाहिए आपको उन कपड़ों में। तीसरा, आपको आसपास के क्षेत्रों की नॉलेज होनी चाहिए, आपको करंट अफेयर से अपडेट रहना पड़ेगा।
और आपको अपने काम की पूरी नॉलेज होनी चाहिए। चौथा, स्पष्ट बोलिए तो धीरे बोलिए। पांचवा पांचवा जो पॉइंट है वो हमारा है कि आप जब भी कभी कहीं बैठे हैं तो सबसे आगे चलकर बैठिए, फ्रंट सीट पे बैठिए। छठा पॉइंट है कि आप आंखों में आंखें डालकर बात कीजिए। और सातवां पॉइंट है कि आप अगर किसी मीटिंग में अगर आपको बोलने का मौका मिलता है तो आप चूकिए मत, आप वहाँ जाकर ज़रूर बोलिए, आप पब्लिक के बीच में अलग दिखाई देंगे। तो पूरी उम्मीद है कि आप सातों पॉइंट पर काम करेंगे और सातों पॉइंट पर काम करने के बाद में आप खुद को ये फील करेंगे कि हाँ, मेरा कॉन्फिडेंस हाई हो रहा है, मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है। तो आप ऐसे ही हमसे जुड़े रहिए और डेली अपडेट लेते रहिए और नई नई चीज़ों को सीखिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।